नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं news4nation पर। बड़ी खबर है bihar से, जहां पर सीएम नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के शपथ ग्रहण कार्यक्रम के पूरा होने के बाद अब कैबिनेट में मंत्री कौन कौन होगा इस पर एक और जहां मंथन चल रहा है, तो दूसरी तरफ अब bihar विधानसभा का विशेष सत्र बुला लिया गया है। ये सत्र जो है वो 24 और 25 अगस्त को होगा। इन दो दिनों में नई सरकार जो है अपना फ्लोर टेस्ट करेगी, क्योंकि राज्यपाल महोदय के सामने जो आ, दिया जो जान जो दिया गया है आ, समर्थन पत्र, उसमें एक विधायकों का, का जो समर्थन है वो उसमें हासिल है। और अब सीएम नीतीश कुमार जो हैं, तेजस्वी यादव और बाकी के जो दल हैं उन तमाम दलों के साथ में जो है अपना वहां पर फ्लोर टेस्ट करेंगे और साथ ही साथ नए स्पीकर का चुनाव भी हो सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि अचानक से सरकार बदलती है तो सब कुछ बदलना है, लिहाजा तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। नेता प्रतिपक्ष थे तेजस्वी यादव, अब bihar सरकार में डिप्टी सीएम हो गए हैं, तो नीतीश कुमार आठवीं बार bihar के मुख्यमंत्री के तौर पर आए हैं और करीब पाँच साल के बाद उन्होंने एक बार फिर से महागठबंधन की के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। राजभवन में आयोजित बड़े कार्यक्रम में जो है नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने शपथ ली और उसके बाद जो है कैबिनेट की पहली मीटिंग भी हुई और उस मीटिंग के बाद अब ये बड़ी खबर सामने आ रही है जब 24 और 25 अगस्त को जो है bihar विधानसभा का विशेष सत्र आहूत किया गया है और इस दिन ही फ्लोर टेस्ट कराया जाएगा और साथ ही साथ नए स्पीकर का चुनाव भी होगा। बता दें कि अभी हाल में ही bihar विधानसभा का जो मानसून सत्र है वो समाप्त हुआ है, लेकिन नियम के मुताबिक नई सरकार आने के बाद सरकार अपनी इच्छा के हिसाब से जो है आ, कभी भी bihar विधानसभा का विशेष सत्र जो है वो आहूत कर सकती है। लिहाजा ये सत्र जो है 24 और 25 तारीख को होगा और इसी दिन जो है एक तरह से कहें कि फ्लोर टेस्ट मतलब कि शक्ति प्रदर्शन होगा, लेकिन ये पहले से तय माना जा रहा है कि इसमें तेजस्वी यादव जो हैं उनकी आरजेडी, लेफ्ट की सभी पार्टियां जो निर्दलीय हैं, जीतन राम मांझी के हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और नीतीश कुमार के जदयू, ये सब क्योंकि एक साथ हैं तो ये इनके लिए बहुत आसान है, बस एक औपचारिकता आप कह सकते हैं, ये बस एक औपचारिकता जो पूरी की जाएगी। बता दें कि एक के बाद एक जो है बयान सामने आ रहे हैं। नीतीश कुमार ने जहां बीजेपी पर जोरदार हमला बोला, कहा कि अब वो ये बीजेपी नहीं है जो कि अटल जी और आडवाणी जी के वक्त में हुआ करती थी, इस बीजेपी ने कई मुद्दों पर समझौता किया है। तो दूसरी तरफ तेजस्वी यादव ने भी साफ कर दिया है कि जो वायदे उन्होंने बिहारी जनता से चुनाव के वक्त में किए थे उन वायदों को पूरा करने की हर संभव कोशिश करेंगे। पाँच साल के बाद चाचा और भतीजा एक बार फिर से साथ आ गए हैं सरकार में, तो जोश जो है वो दिखता देखते बन रहा है। महागठबंधन जो है पूरी तरीके से जो है एक साथ नजर आ रही है और बड़ी बात यह है कि इस एक साथ आने के बाद जो है कैबिनेट की पहली मीटिंग हुई जिसमें तेजस्वी यादव और सीएम नीतीश कुमार पहुंचे जो सचिवालय है, पुराना सचिवालय वहां पर, और वहीं पर यह मीटिंग हुई। और उसके बाद अभी खबर सामने आ रही है कि सीएम नीतीश कुमार ने जो है विशेष सत्र जो है bihar विधानसभा का उसको आहूत किया है और ये होगा आने वाली अगस्त की 24 और 25 तारीख को, और उस दिन ही जो है तमाम दूसरी जो औपचारिकताएं हुई वो पूरी की जाएंगी और साथ ही साथ फ्लोर टेस्ट के साथ नए स्पीकर का चुनाव होगा। हालांकि स्पीकर किसका होगा, आरजेडी का या जदयू का, इस पर अभी संशय के बादल जो हैं वो छाए हुए हैं। दूसरी तरफ tejashwi yadav ने ऐसी जानकारी मिल रही है कि आज शपथ ग्रहण तो कर लिया है, लेकिन उन्होंने कैबिनेट में मंत्रियों के, के शपथ ग्रहण से ठीक जो उनके मंत्री बनाए जाएंगे उसके लिए थोड़ा वक्त मांगा है और उसके बाद अब जो है इस फॉर्मूले पर काम हो रहा है कि सत्रह तेरह या फिर बीस पंद्रह का जो फॉर्मूला है उसके तहत जो है आ, सरकार की पूरी जो रूपरेखा है वो तय हो। और इसमें बीस का मतलब ये है कि या सत्रह जो भी महागठबंधन की तरफ से जो मंत्री बनाए जाएंगे उसमें महागठबंधन के सभी दल जिसमें आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियां शामिल होंगी। तो दूसरी तरफ जो नीतीश कुमार की जदयू है उसके अगुवाई में जदयू, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और निर्दलीय विधायक के तौर पर सुमित सिंह जो हैं उन लोगों को अकोमोडेट किया जा सकता है। कौन बनेगा मंत्री, किसको क्या मिलेगा, गृह विभाग किसके पास में होगा, सामान्य प्रशासन कौन रखेगा, इन तमाम चीज़ों पर फिलहाल अभी जो है सिर्फ चर्चा हो रही है, कुछ भी पुख्ता तौर पर निकल के सामने नहीं आया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।